हेलो फ्रेंड्स, वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल KIRAN'S KITCHEN में। और आज KIRAN'S KITCHEN में बनाएंगे ये crispy करारे Evening Snacks की रेसिपी। बहुत ही डिलीशियस है, सबको बेहद पसंद आती है, जो कि है समोसे की रेसिपी। सभी बच्चे हो बड़े हो सभी बहुत पसंद से खाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही KIRAN'S KITCHEN को सब्सक्राइब कर बेल को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आप आगे भी मेरी रेसिपीज़ के साथ जुड़े रह पाएँ। तो यहाँ मैंने 10 उबले हुए आलू लिए हैं। अब इस आलू में जो मसाले लगेंगे वो देख लेते हैं। तो यहाँ आधी चम्मच हल्दी है, एक चम्मच गोटा जीरा है, एक चम्मच के करीब सरसों के दाने हैं, आधी चम्मच मंगरेल है और ये एक बड़े चम्मच धनिया को मैंने क्रश कर लिया है। और ये अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है और ये धनिया के पत्ते हैं। मिर्च को आप ऊपर से भी काट कर डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने अदरक लहसुन के साथ उसका पेस्ट बना लिया है। तो सबसे पहले जो उबले हुए आलू हैं उसे इस तरह कांटे की चम्मच की सहायता से मैं मैश कर लेती हूँ। ये आलू बहुत अच्छे से मैश हो गए हैं। आलू अच्छे से उबले हुए होने चाहिए जिससे कि स्वाद अच्छा आए। अब एक कढ़ाई में मैंने 10 चम्मच सरसों का तेल गर्म किया। उस गर्म तेल में एक चम्मच सरसों के दाने, एक चम्मच जीरा के दाने, जो मसाले हमने लिए थे, और ये मंगरेल है और ये क्रश्ड धनिया है। फ्लेम को कम कर देंगे और इसे हल्का सा भून लेते हैं। इसके भुनने के साथ ही जो आलू हमने मैश करके रखे थे, क्रश्ड करके रखा था, वो इसमें डाल देंगे। 3 चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाला और ये आधी चम्मच हल्दी। धनिया के पत्तों को भी काट कर डाल दिया। यहाँ पे आधी चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, बस कलर के लिए अच्छा दिखे इसलिए, इससे स्वाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
अब इसमें नमक डाल देंगे, स्वादानुसार नमक, और इसे बहुत अच्छे से मिलाते हुए चला देंगे, जिससे कि आलू और नमक एक दूसरे में बहुत अच्छे से मिल जाए। और इसे पाँच मिनट के लिए भूनेंगे। रेगुलर चलाते हुए भूनेंगे। ये पाँच मिनट बाद ये मसाले बनकर रेडी रेडी हो गए हैं। तो गैस को कर देंगे बंद और इसे होने देते हैं ठंडा। अब ऊपर का कवर बनाने के लिए यहाँ मैंने मैदा लिया हुआ है, उसमें आधी चम्मच के करीब नमक डालेंगे मैदा का सादापन ख़त्म करने के लिए, और चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और आधी चम्मच मंगरेल के दाने डाल देंगे। और यहाँ 12 से 14 चम्मच के करीब बड़े चम्मच से रिफाइंड का ऑयल डालेंगे इसका मोइन के लिए। नमक जो है वो बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालेंगे, नमक इतना डालेंगे कि बस जो मैदे का सादापन है वो निकल जाए। और इसे हाथों की सहायता से रिफाइंड ऑयल, नमक, मंगरेल और बेकिंग सोडा जो हमने इसमें डाला है वो उसे हाथों की सहायता से बहुत अच्छे से मिलाएंगे, जिससे कि मैदे में बहुत अच्छे से हर जगह मिल जाए। सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिल गई हैं। तो इसमें हल्का हल्का सा पानी डालते हुए, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एक डो रेडी करेंगे। वो डो जो बनेगा वो बहुत सख्त भी हमें नहीं करना है, बहुत गीला भी नहीं करना है। एक मीडियम टेक्सचर का डो रेडी करेंगे। देखिए ये डो बनकर बिल्कुल रेडी है। अब इसे 20 से 25 मिनट के लिए ढककर रख देंगे और इसे रेस्ट करने देंगे। 25 मिनट बाद देखिए ये डो थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है और बेलने में भी थोड़ी सी आसानी हो जाएगी इसे। तो चलिए अब समोसे बनाते हैं। यहाँ मैंने एक छोटी सी लोई ली और इसे इस तरह से बेल रही हूँ। ये गोल नहीं बेलना है, हमें इसका ओवल शेप बनाना है, अंडे के शेप में इसे बेलना है। और मोटाई जो है वो बहुत मोटी नहीं रखेंगे, थोड़ा पतला ही बेलेंगे जिससे कि टेस्ट अच्छा है, crispy भी ज़्यादा लगे। तो इसे इस तरह से बीच से काट लेंगे और पानी लगाकर इसे इस तरह से चिपकाएंगे। अब हाथों की सहायता से इसे पकड़ लेंगे और इसमें फीलिंग डालेंगे, आलू की फीलिंग। यहाँ आलू में आप बादाम वगैरह भी मिला सकते हैं, जिसे मैंने कि स्किप कर दिया है। तो एक समोसे का शेप देकर इसे बनाते रहेंगे। समोसे का साइज आप अपने हिसाब से कम और छोटा या बड़ा, जिस तरह से मीडियम साइज का आप बना सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा साइज मैं छोटा ही बना रही हूँ।
देखिए ये समोसे इस तरह से सभी को बेल कर रेडी करेंगे। ये समोसे कुछ बन चुके हैं, कुछ को बना लिया है, कुछ बाकी हैं। तो चलिए इन्हें सबसे पहले तल लेते हैं। समोसे बनाने के बाद उसे 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। ऐसा नहीं है कि बनाए और उसे गरम तेल में तल दिए, ऐसा नहीं करेंगे। यहाँ एक कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल डाला, अंदाज से डाला, जिसमें कि समोसे अच्छे से तला जाए। तो इसे गर्म होने देते हैं। इसे गर्म होने के बाद मैंने इसमें समोसे डाल दिए हैं और इसे बहुत अच्छे से तलेंगे। हीट को मीडियम रखेंगे, बहुत तेज़ पे समोसे नहीं तलेंगे, नहीं तो ये ऊपर से लाल हो जाएंगे लेकिन अंदर तक बहुत अच्छे से नहीं पके रहेंगे। तो ये मैदे के हैं तो इन्हें सुनहरा होने तक बिल्कुल बहुत अच्छे से इस तरह से घुमाते फिराते हुए इसको तलेंगे। समोसे crispy होने बहुत ज़रूरी हैं, तभी इसका टेस्ट का असली मज़ा आता है। इसलिए हड़बड़ी से कोई काम नहीं करेंगे, इसे बहुत अच्छे से तल लेते हैं। समोसे धीरे-धीरे गोल्डन होने लगे हैं। समोसे बिल्कुल crispy तला गए हैं, बहुत अच्छे से तल गए कर रेडी हो गए हैं। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी सारे समोसों को भी रिफाइंड ऑयल में डालकर तल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये crispy करारे स्नैक्स बनकर रेडी है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। फिर मिलती हूँ दोस्तों एक नई और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सबों को बाय बाय।